जय हिंद। STUDY basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। STUDY basera के अच्छे प्रश्न और रोचक प्रश्नों के साथ अभ्यास करने के लिए आप लोग STUDY basera चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। बस इतना सा प्यार और सहयोग आप लोगों से मैं अपेक्षित करता हूं। आशा है कि आप लोग अपना भरपूर प्यार देंगे और सहयोग करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्वेश्चन सेट का पहला प्रश्न। आज के वीडियो का पहला प्रश्न है, श्रीरंगपट्टनम की संधि ईस्ट इंडिया कंपनी और किसके बीच हुई थी? Option A Hyder Ali, T sorry B Tipu Sultan, C पुर्तगाल, डी फ्रांस। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी टीपू सुल्तान और ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में हुई थी।
कुछ एक्स्ट्रा
फैक्ट्स भी देख लेते हैं। तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध 1790 से 1792 के बीच में हुई थी, जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी और टीपू सुल्तान मेन जो थे उनके बीच में हुई थी। पर ईस्ट इंडिया कंपनी को सपोर्ट कर दिए थे हैदराबाद के निजाम और मराठों ने, इन्होंने सपोर्ट कर दिया था। टीपू सुल्तान को तीनों ने मिलकर हरा दिया था। और तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध में हारने के बाद टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के बीच में श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी और अंग्रेजों की ओर से लॉर्ड कॉर्नवालिस ने साइन किया था और मैसूर के राजा टीपू सुल्तान, जैसे कि मैसूर के राजा थे, उन्होंने मैसूर के राजा टीपू सुल्तान ने साइन किया था। नेक्स्ट है, सावक किस देश का इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट है? Option A Iran, B Nepal, C Bangladesh, D Myanmar. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सावक ईरान का इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट है। भारत का इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट और इसको हिंदी में कहते हैं खुफिया विभाग, रो है, आर ए डब्ल्यू, रो का फुल फॉर्म होता है रिसर्च एंड एनालिसिस विंग। उसी तरह इजराइल का, इजराइल का जो कि बहुत ही फेमस, बहुत ही मजबूत माना जाता है इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट, उसका नाम है मोसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगा खान कप का संबंध किस खेल से है? ऑप्शन है football, B kabaddi, C badminton, D hockey. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हॉकी। हॉकी खेल से संबंध है आगा खान कप का। और आगा खान कप हॉकी का सबसे पुराना टूर्नामेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इटली की गंगा किसे कहते हैं? ऑप्शन ए पो नदी, बी रोन नदी, सी सेरवारो नदी, डी आंटो नदी। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पो नदी। पो नदी को इटली की गंगा कहते हैं। और एक क्वेश्चन यहाँ ये भी बनता है कि यूरोप का भारत किसे कहते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा यूरोप का भारत इटली को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महादई नदी किस राज्य से निकलती है? Option A Goa, B Karnataka, C Maharashtra, D Kerala. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कर्नाटक राज्य से महादई नदी निकलती है। इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी है, इसको भी देख लेते हैं। महादई नदी कर्नाटक के बेलगाम जिला के भीमगढ़ से निकलती है। यह नदी पश्चिमी घाट से निकलकर पश्चिम दिशा में बहती है और पश्चिम दिशा में बहती है तो सीधी सी बात है यह अरब सागर में ही गिरेगी, मतलब कि महादई नदी का मुहाना अरब सागर में पड़ता है। और महादई नदी जब गोवा पहुंचती है, गोवा में जब पहुंच जाती है, इसका नाम मांडवी हो जाता है। और यह एक वर्षा आधारित नदी है, मतलब बरसाती नदी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन कीट भग कीट भक्षी पौधा है? Option A pitcher plant, B Venus fly trap plant, B bladderwort plant, D Bryophyllum plant. इसका आंसर हो जाएगा option D Bryophyllum plant. Next question है, बाबा साहब अंबेडकर का समाधि स्थल कहाँ है? Option A Mahaprayan, B Chaityabhoomi, C Ekta Bhoomi, D Abhay Ghat. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी चैत्यभूमि। चैत्यभूमि में बाबा साहब अंबेडकर का समाधि स्थल है। समाधि स्थल को चैत्यभूमि कहते हैं। ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि बाबा साहब अंबेडकर के समाधि स्थल को क्या कहते हैं। इसका आंसर हो जाएगा चैत्यभूमि। और ये बाबा साहब अंबेडकर का समाधि स्थल चैत्यभूमि मुंबई में है, जो दादर में है, दादर मुंबई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? Option A casein, B pepsin, C rennin, D trypsin. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए केसिन। दूध में केसिन नामक प्रोटीन पाया जाता है। दूध में केसिन प्रोटीन को, केसिन नामक प्रोटीन को रेनिन जो कि एक एंजाइम है वो कर्ड में चेंज कर देता है। और पेप्सिन एंजाइम, पेप्सिन एक एंजाइम है जो कि स्टोमक में मौजूद होता है। और पेप्सिन एंजाइम हम जो खाना खाते हैं उसमें जो प्रोटीन रहता है उसको सिंपल कंपाउंड में परिवर्तित कर देता है, चेंज कर देता है, जिससे उसे डाइजेस्ट होने में सुविधा होता है, आराम से डाइजेस्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जजों की नियुक्ति कौन करता है? Option A president, B governor, C chief minister, D prime minister. इसका आंसर हो जाएगा option B governor. Next question है, छोटी इलायची का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? Option A Maharashtra, B Kerala, C Karnataka, D Tamil Nadu. इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी केरल। केरल राज्य में छोटी इलायची का सबसे अधिक उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसने जूनियर विंबलडन का खिताब नहीं जीता है? Option A Sameer Banerjee, B Mahesh Bhupathi, C Ramnath Krishnan, D Ramesh Krishnan. इसका आंसर हो जाएगा option B Mahesh Bhupathi. Mahesh Bhupathi junior Wimbledon खिताब नहीं जीते हैं। जूनियर विंबलडन से रिलेटेड ये कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स है, कुछ जानकारियाँ हैं। जैसे रामनाथ कृष्णन उन्नीस सौ चौवन में पहले भारतीय बने थे जूनियर विंबलडन जीतने वाले, और उनके पुत्र, उनके सुपुत्र हैं रमेश कृष्णन, उन्होंने भी 1979 में जूनियर विंबलडन खिताब जीता है। और लिएंडर पेस ने भी 1990 में जूनियर विंबलडन खिताब जीता है। अभी 2021 में भारतीय मूल के खिलाड़ी समीर बनर्जी ने जूनियर विंबलडन खिताब जीता है। आशा करता हूँ ये सभी प्रश्न आप लोगों के लिए मददगार साबित होगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद।